स्वागत है आपका आपके अपने चैनल आदित्य मोटो राइड में और आज हम बात करेंगे नौ ऐसी बाइक्स के बारे में जो कि कुछी महीनों के अंदर भारती बजार में लॉंच होने वाली है तो यहाँ पर नंबर वन पर आती है यामां MT 125 यह एक नेकिड स्ट्रीट फा आने वाला है बाइक का जो लोग के वो identical रहेगा MT 15 तरही जो electrical setup है वो भी आपको देखने को मिलेगा बस जो major changes रहेंगे वो यहाँ पर colors और ग्राफिक्स में आपको देखने को मिल जाने वाले हैं और थ्लोबत कॉस्मेटिक चीनिज आपको मिलेंगे बाइक में आपको मिले डूएल चैनल ABS यामाहा एडवांस टेकनोलोजी जो बिल्ड कॉलिटी वो भी यहाँ पर आको बहुती सही मिल जाने वाली है सामने आपको टेलस्कोपिक सस्पेंशन मिलेगा और पीछे आपको मोनोशोक सस्पेंशन मिल जाने वाला है अब बात कर लेते हैं कि यह बाइक पील भी दे देती है और थोड़ी बहुत आपको नेकेड स्ट्रीट फाइटर का भी लुक अपीलिंग दे देती है एक लाख 10,000 रुपेस बाइक की कीमत रहेगी बाइक का जो लुक से वो बहुत ही शानदर है टैंक पर जो काउल लगा है वो बाइक को एक अलगी जबरदस्ट मिल जाती है बाइक में आपको मिलता है 124 CC का सिंगल सिलेंडर ओयल कूल बीएच्पी की पावर और 11.6 न्यूटन मीटर का टॉर्क मिलेगा और नमबर ओगेर्स आपको इसमें 6 मिल जाने वाले हैं बाइक में आपको डुएल चैनल ABS मिलेगा और डिजिटल इं अब अगर बात कर लेते हैं कि यह बाइक कब तक भारती बाइक में लॉंच हो जाएगी तो ऑक्टोबर 2030 में यह बाइक कंफर्म भारती बाइक में लॉंच होने वाली है नमबर थरी पर आती है या महां फेजर 150 यह एंट्री लेवल की कम्यूटर सेग्मेंट की 150 CC की बाइक रहेगी जिसकी प्राइजिंग होने वाली है एक लाख रुपे इस बाइक का जो लुक्स से वो डिसेंट साई है लेकिन डिसेंट से ही लुक्स में यह बाइक बहुत ही बढ़िया दिखती है आपको जो अलेक्रिकल सेट आप है वो भी यहां पर आपको प्राइस के साब से बहुत ही अच्छा मिल जाने वाला है तो विजिबिलिटी को लेकर कोई भी दिखकत आपको नहीं आएगी 149 सीसी का सिंगल स्लेंडर एर कूल्ड बीएस 6 कंप्लाइन इंजन आपको इस बाइक में मिलेगा जिसमें आपको 14 बीएच्पी की पावर और 11 यूटर मीटर के आपको मिलेगी तो जो इस किड वगेरा होने के चांसे हैं वो आपको इस बाइक में कम फेस करने मिलेंगे सामने आपको डिस्क ब्रेक मिलेंगे और पीछे आपको ड्रम ब्रेक मिल जाने वाले हैं अब अगर बात कर लेते हैं कि ये बाइक कब तक भारती बजार में तो नोवेंबर 2023 में ये बाइक कंफर्म भारती बजार में लॉंच होने वाली है नमबर 4 पर आती है कीवे RKF 125 ये एक एंट्री लेवल की कम सीसी की नेकिड स्पोर्ट्स बाइक रहेगी जिसकी प्रैजिंग होने वाली है एक लाख 40,000 रुपे बाइक का जो लुक्स अब बहुती स्पोर्टी और मेस्कुलर है और इसका जो अलेक्ट्रिकल सैट अप है उनकी जो कॉलिटी जो फंशनिंग वो भी यहां पर आपको टॉप नॉच कॉलिटी की मिल जाती है तो लुक्स और अलेक्ट्रिकल को लिकर कोई भी कंप्लिण आपको नहीं आएगी बाइक में आपको मिलेगा 124 CC का सिंगल स्लेंडर लिक्विट कूल बीए सिक्स इंजिन जिसमें आपको 15 बीएच पी की पावर और 13 न्यूटर मीटर के टॉर्क मिलेगा और नंबर ओग गेर्स यहां पर आपको 6 मिल जाने वाले हैं बा गर बात कले तेंग यह बाइक कब तक लॉंच हो जाएगी तो डिसेंबर 2023 में यह बाइक कंफर्म भारती बजार में लॉंच होने वाली है नंबर 5 पर आती है हस्कवर्ना स्वाडपिलियन 125 यह भी एक नेकट बाइक होने वाली है हाला कि यहां पर हस्कवर्ना की जो रुपेस बाइक की कीमत रहेगी, बाइक को जो लुक से वो स्वाड पिलियंड 250 की तरह ही होने वाला है, बस यहां पर आपको थोड़ी बहुत कॉस्ट कटिंग और थोड़ी बहुत फीचर्स कम देखने को मिलने वाले हैं, बाइक को जो लुक से वो बहुत ही शानदर है और जो लेक्टरिकल से होंगे, जो विजिबिलिटी जो फर्मशिटिंग वो भी यहां पर आपको एवन कॉलिटी की मिल जाने वाली है, बाइक में आपको मिलेगा 124 CC का सिंगल सिलेंडर लिक्विट कूल इंजिन, जिसमें आपको 14.5 BHP की पावर और 12 Nm का टॉर्क मिलेगा औ और number of gears यहां पर आपको 6 मिल जाने वाले हैं, बाइक में आपको all digital meter मिलेगा, single channel ABS यहां पर आपको available करवा दी जाएगा, बाइक में आपको spoke wheels मिलेंगे, सामने आपको telescopic suspension और पीछे आपको monoshock suspension मिल जाने वाला है, और dual disc brake आपको बाइक में देखने को मिलेंगे, अब वो हर एक भारतिये को पसंद आने वाली है, राइटरो नेकिड बाइक के अंदर ये बाइक आ जाती है, जिसकी pricing होने वाली है, एक लाख 35,000 रुपे, बाइक का जो लुक्स वो बहुत ही शानदार है, जो बाइक की sitting posture है, और जो comfortability है, वो भी यहां पर आपको अच्छी खा मिलेगा, और number of gears यहां पर आपको 6 मिल जाने वाले हैं, बाइक में आपको all digital instrument console मिलेगा, जो handle बार है, जैसे में आपको बताया है, वो यहां पर आपको upright मिलेगा, तो किसी भी तरह का back pain आपको feel नहीं होगा, dual disc brake with single channel ABS में आपको मिलेगा, front में आपको telescopic suspension मिलेंगे, और पी Honda CB150R, यह एक ऐसी बाइक है, जिसका इंतजार इंडिया में बहुत सालों से किये जा रहा है, और लोग इस बाइक के लिए बहुत time से wait कर रहे हैं, naked retro में यह बाइक आती है, जिसकी प्रैजिंग होने वाली है, एक लाख साथ हजार रोपे, बाइक का जो looks है, वो बहुत ही मतलब एक जहलक में ही है, आपको यह बाइक पसंद आ जाएगी, और आपको जो बाइक में electricals है, वो भी top quality के देखने को मिल जाते हैं, जो बाइक का sitting posture है, वो भी यहाँ पर आपको upright मिलता है, अगर बाइक के engine की बात कर, तो बाइक में आपको मिल जाता है 149 CC का single cylinder liquid cooled engine, जि पीछे आपको monoshock suspension मिलेगा, दोनों ही wheels आपको 17 inches के मिलते हैं, जो कि आपको alloy में मिलते हैं, सामने का जो wheel है, वो आपको 110 section 70 के tire offer करता है, और जो पीछे का tire आपको 150 section 60 का मिल जाता है, सामने आपको 296 mm के disc brake मिलेंगे, और पीछे आपको 220 mm के disc brake मिल जाने वाले हैं, और ज November 2023 में ये bike confirm भारती बाजार में launch होने वाली है, तो अगर आप किसी bike को लेने को इंतजार कर रहे हो, तो आप थोड़ा बहुत इस bike के लिए रुख सकते हो, नमबर 8 पर आती है Lex Moto LXR 125, ये एक fully fed bike है, तो जिसको कम CC में एक fully fed bike चाहिए RC 125 की तरह ही, तो वो इस bike के लिए weight कर सकते हैं, एक लाख 30,000 रुपेस bike की कीमत रहेगी, बाइक का जो लुक्स है, वो बहुती sporty और muscular है, और इस bike को आपको चलाने में भी मज़ा आएगा, बाइक में आपको मिल जाता है 125 CC का single cylinder liquid cool SOHC F5 BS6 compliant engine, जिसमें आपको 12 BHP की power और 11 Nm का torque मिलेगा, और number of gears यहां पर आपको 6 मिल जाने वाले हैं, बाइक में आपको dual disc brake मिलेगे, with single channel ABS, analog और digital का meter मिलेगा, fully fed में आपको यह बाइक मिलती है, best looking आपको मिल जाता है बाइक में, सामने आपको telescopic suspension मिलेगे, पीछे आपको mono shock suspension मिलेगा, और 13.5 liter का fuel tank capacity आपको मिल जाने वाला है, और जो mileage वो भी आपको इ नमबर 9 पर आती है, या महा XSR 155, ये भी एक ऐसी बाइक है, जिसका भारत में लोग बेस सब्री से इंतजार कर रहे हैं, निकेड कैटिगरी में ये बाइक आती है, जिसकी प्रैसिंग रहेगी 1,75,000 रुपीज, बाइक का जो looks है, वो बहुत ही शान्दर है, क्लासी सी पर आपको 6 मिल जाने वाले हैं, बाइक में आपको digital meter मिलेगा, जो handlebar है वो यहाँ पर आपको upright मिलता है, तो आप गाड़ी को तनकर चलाओगे, तो किसी भी तरह का back pain आपको यहाँ पर नहीं आने वाला है, dual disc brake with single channel ABS आपको समें ओफर किये जाएगा, सामने आपको USD fork suspension मिले देखा जातों, new retro bike केंदर यह bike आती है, तो overall एक बहुत ही जबरदस्त bike, Yamaha company आपके लेकर आने वाली है, अब अगर बात के लेते हैं, यह bike कब तक launch हो जाएगी, तो January 2024 में यह bike confirm भारती बजार में launch होने वाली है, बाके दोस्तों आप comment करके ज़रूर बताना कि 9 bikes में से करोगे, तो में देखिए, आप सभी को यह वीडियो पसंद आई होगी, और अगर आपको यह वीडियो पसंद आई है, तो उसको like करो, share करो, और अगर आप मेरे चैनल पर नए आया हो, तो subscribe करके बैल आकन दबा दो, क्योंकि मैं आप लोग के लिए ऐसे ही वीडियो लात र वीडियोज,